ओम शांति। आप सभी भाई और बहनों को, प्रभु प्रेमी भक्तों को, देवियों, शक्तियों के उपासकों को हृदय की गहराई से बारंबार बहुत बहुत बधाई हो इस Navratri के सुंदर पर्व की। भारत देश त्योहारों का देश है। Navratri भारत के मुख्य त्योहारों में से एक त्योहार है, जो वर्ष में दो बार और नौ नौ दिन के लिए मनाया जाता है। भारत के कोने-कोने में, भारत के विभिन्न प्रांतों में भिन्न-भिन्न रूप से, लेकिन बहुत श्रद्धा और विश्वास के साथ, भावना और आस्था के साथ ये त्योहार बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। भक्तजन बहुत प्रेम और श्रद्धा से देवियों का, शक्तियों का आवाहन करते हैं और उसके लिए वो नौ दिन पूरी पूरी रात जागरण करते हैं। पूरी रात गायन, पूजन, वंदन, भजन, कीर्तन, इस सब का दौर चलता ही रहता है और पूरे ही नौ दिन अखंड ज्योति जगी रहती है। इन नौ दिनों के दौरान बहुत से लोग एक दिन, बहुत से लोग दो दिन, लेकिन बहुत से लोग पूरे ही नौ दिन का उपवास रखते हैं, व्रत रखते हैं। और इन दिनों में सभी भक्तजन और विशेष रूप से देवियों के भक्त अवश्य ही सिर्फ सात्विक भोजन ही ग्रहण करते हैं। इसलिए Navratri के दिनों में पूरे भारत में एक सात्विकता की लहर सी फैल जाती है। ऐसा सुंदर है ये Navratri का त्योहार। तो इस त्योहार की आप सबको फिर से एक बार बहुत बहुत मुबारक। आइए आज हम इस त्योहार के बारे में थोड़ा सा कुछ गहराई से चिंतन करें। जैसे हर त्योहार के पीछे कोई गहन गुह्य आध्यात्मिक रहस्य छिपा हुआ होता है, ऐसे ही इस Navratri त्योहार के पीछे भी बहुत ही गहरा, बहुत ही गुह्य रहस्य छिपा हुआ है।
हमें ये जानने की ज़रूरत है कि वास्तव में वो देवियाँ, वो शक्तियाँ जिनका हम इतना प्रेम से आवाहन करते हैं, जिनकी हम इतनी श्रद्धा से पूजा करते हैं, वो देवियाँ कौन थीं? कहाँ है वो देवियाँ? और वो देवियाँ फिर से कब इस धरा पर अवतरित होंगी? हमें इन चीज़ों को बहुत ही गहराई से समझना है। तो आज हम प्रारंभ करते हैं इस Navratri की शुरुआत में इसके बारे में समझने की। प्रारंभ करेंगे देवियों के स्वरूप से। सभी देवियों को दुर्गा माँ, वैष्णो, काली माता, भवानी, जगदम्बा, मीनाक्षी, पार्वती, उमा, सभी देवियों को अस्त्रों शस्त्रों से सुसज्जित और किसी न किसी वाहन पर सवार दिखाया जाता है। और ये वाहन अक्सर कोई पशु या पक्षी के रूप में ही होते हैं। दुर्गा, वैष्णो, अम्बा, जिन्हें भवानी भी कहा जाता है, उनकी सवारी शेर पर दिखाई जाती है और उनके पाँव के नीचे असुर दबा हुआ दिखाया जाता है, जिनका ये देवियाँ संहार कर रही हैं। उनकी महिमा में जब लोग भजन इत्यादि गाते हैं तो ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं, सिंह वाहिनी, असुर संहारिणी इत्यादि इत्यादि। अब ये प्रश्न उठता है कि क्या ये देवियाँ जिनको हम माँ कहते हैं, क्या ये देवियाँ हिंसक थीं? क्या उन्होंने हिंसा की थी? कहा जाता है अहिंसा परमो देवी देवता धर्म। देवी देवताओं का तो धर्म ही अहिंसा है, तो इन देवियों ने हिंसा कैसे की होगी? माँ और हिंसा, ये दो शब्दों का तो मेल भी नहीं बैठता है। सोचने की ज़रूरत है। ये भी सोचने की आवश्यकता है कि क्या उन देवियों को जिन्हें हम शक्तियाँ कहते हैं, जिनसे हम शक्ति की कामना रखते हैं, जिनसे हम शक्ति की मांगना करते हैं, क्या उन देवियों को अस्त्रों शस्त्रों की ज़रूरत थी? क्या उन्हें उनकी आवश्यकता थी? या इस सब चित्र चित्रण के पीछे कोई कुछ गहरा रहस्य है जिन्हें हमें समझने की ज़रूरत है?
वास्तव में देखा जाए तो चित्रकार की ये कल्पना जिसने देवियों का ऐसा स्वरूप बनाया है, ये सिंबॉलिक है। इसके पीछे एक गहरा रहस्य है जिसे हमें ज़रूर समझना है। शुरू करते हैं असुरों से। कौन है ये असुर? असुर कोई बाहर नहीं, कोई पाताल लोक में नहीं, कहीं और नहीं। ये असुर कौन है? ये असुर हैं वो आसुरी वृत्तियाँ जो हमारे ही अंतर मन में बैठी हुई हैं। वो बुराइयाँ, वो नकारात्मक विचार, वो विकार, वो गलत आदतें, वो बुराइयाँ, विकृतियाँ, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष, घृणा, वैर, वैमनस्य, निंदा और चुगली की आदत इत्यादि इत्यादि, ऐसी बहुत सी विकृतियाँ हैं जो ही वास्तव में असुर हैं। इन असुरों ने ही हमको दुखी किया है और सारे विश्व को, सारे संसार को इन असुरों ने ही दुख धाम बनाया है। तो आवश्यकता है आज इन असुरों का, इन आसुरी वृत्तियों का संहार करने की। तो प्रश्न उठता है, कौन करेगा? कौन करेगा इन असुरों का संहार, इन आसुरी वृत्तियों का संहार? उत्तर बहुत स्पष्ट है। अगर ये असुर, ये दुश्मन हमारे ही घर में बैठे हैं, हमारे ही अंतर मन में बैठे हैं, तो इनका संहार भी तो हमें ही करना होगा। लेकिन कैसे करें, कैसे करें इनका संहार? ये भी एक बहुत गहरा प्रश्न है। इनका संहार करने के लिए ही तो हमें देवियों का आवाहन करना है। तो देवियां कहाँ हैं जहाँ से वो यहाँ आएंगी? इस बात के भी गहरे रहस्य को समझना है कि वास्तव में देवियां कहीं और से नहीं आएंगी। हम अपने वास्तविक स्वरूप में, अपने अनादि और आदि स्वरूप में हम बहुत दिव्य हैं, डिवाइन हैं, हम बहुत पवित्र हैं, शीतल हैं, शांत हैं, सौम्य हैं, मधुर हैं, स्नेही हैं। ये हमारा वास्तविक स्वरूप है। तभी हमें ये सब विशेषताएं, वो दिव्यता, वो पवित्रता, वो सौम्यता, वो शीतलता, वो शांति प्रिय व्यवहार हमें बहुत पसंद है। आज भी हमें कोई व्यक्ति ऐसे स्वभाव का मिल जाता है, शीतल और शांत स्वभाव का मिल जाता है, तो हमारे मुख से बरबस निकल पड़ता है कि ये तो जैसे देवी है, ये तो जैसे देवता का स्वरूप है।
क्योंकि वास्तव में हम उस दैवी कुल के हैं। भारत भूमि देवभूमि ही था। दिव्यता हमारी ओरिजिनलिटी है। तो देवियों का आवाहन अर्थात अपने अंदर सोई हुई इन शक्तियों का, इस दिव्यता का, इस पवित्रता का, इस divinity का आवाहन, हमें उसे जागृत करना है जो हमारे अंदर है। जब हम अपने इस दिव्य स्वरूप को भूल जाते हैं, अपने पवित्र स्वरूप को भूल जाते हैं, तो ये आसुरीयता उभर आती है। ये आसुरीयता एक नाग की तरह अपना सिर ऊपर उठा लेती है। और फिर जब हम इस आसुरीयता का, जब इन विकृतियों का हम अपने जीवन में प्रयोग करने लगते हैं, तो ये आसुरीयता और ही कड़ी और ही विषैली हो जाती है और हमारे जीवन को विषैला बना देती है। अगर हमें अपने जीवन को अमृत के समान बनाना है, अपने बुद्धि को अमृत कलश से भरना है, अमृत कलश के समान बनाना है, तो ज़रूरत है कि हम अपनी दिव्यता का आह्वान करें, हम अपनी दिव्यता को जागृत करें। और क्योंकि दिव्यता प्रकाश है, divinity is light, और आसुरीयता जो डेविलिश टेंडेंसीज हैं, डेविलिश ट्रेट्स हैं, ये डार्कनेस है, ये अंधकार है। जब हम प्रकाश को जागृत कर देंगे अपने जीवन के अंदर, जब प्रकाश फैल जाएगा तो अंधकार तो स्वयं ही समाप्त हो जाएगा। जब हमारे में दिव्यता उभर आएगी तो आसुरीयता, आसुरी वृत्तियाँ तो खुद ही खत्म हो जाएंगी, और आसुरी वृत्तियाँ खत्म हो जाएंगी तो माना हमारे जीवन से, हमारे इस संसार से दुख खत्म हो जाएगा और हमारा भारत फिर से सुखधाम बन जाएगा। तो इसलिए देवियों का आवाहन माना अपनी दिव्यता का आवाहन। आज तो इतना ही, कल हम इसके दूसरे पहलू पर चर्चा करेंगे, लेकिन अभी आइए कुछ क्षण के लिए अपने उस दिव्यता के स्मृति में टिक जाएं, उस स्वरूप का अनुभव करें और सारा ही दिन उस स्मृति को बार-बार अपने मन में लाते रहें। तो कुछ क्षण के लिए आप अलर्ट होकर बैठ जाएं और अपने मस्तक के बीच, नेत्रों के बीच अपनी बुद्धि को, अपने मन को केंद्रित करें और अपने बुद्धि की आंख से एक चमकते हुए सितारों को देखें।
मैं ये दिव्य सितारा हूँ। दिव्यता का प्रकाश चारों ओर किरणों के रूप में बिखेरने वाला मैं सितारा हूँ। मैं शुद्ध हूँ, मैं पवित्र हूँ, मैं संतुष्ट हूँ, मैं प्रसन्न हूँ, मैं शांति प्रिय हूँ। शांति, प्रसन्नता, दिव्यता और पवित्रता की किरणें मुझ सितारे से बाहर निकल रही हैं और पूरे वातावरण को बहुत ही सुंदर, श्रेष्ठ, अनमोल, प्रिय बनाती जा रही हैं। इस वातावरण में हर व्यक्ति अपने को सुरक्षित महसूस करता है। इस वातावरण में हर व्यक्ति अपने को बुराइयों से मुक्त महसूस करता है। मैं वो दिव्य आत्मा हूँ, दिव्यता का प्रकाश फैलाने वाली हूँ। इस स्वरूप को दिन भर में बार बार इमर्ज कीजिए, अनुभव कीजिए, ताकि आप असुरों का संहार कर सकें और Navratri के इस सुंदर पर्व को सही अर्थों में मना सकें। एक बार फिर से इस पर्व की आपको बधाई, मंगल कामनाएँ, शुभकामनाएँ। ओम शांति।